दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगाऊ दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बैल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं उस काम में लगा हूं हाँ एक सवाल आ गया है जो अब तक किसी ने नहीं पूछा शायद आपको पूछने के लिए मन में तो होगा लेकिन आपने क्यों नहीं पूछा महिलाओं से संबंदित ये सवाल है मैंसीज पीरियड का दो सवाल आए हैं एक तो ये है कि वाइट डिस्चार्ज बहुत होता है तो क्या करें तो इसके लिए आप ऐसा करिए एक आयुर्वेद की दवा इस्तेमाल करिए उसका नाम है शतावरी कहीं भी मिलती है आयुर्वेद की दुकान शतावरी चून के रूप में ले लिजे इस शतावरी चून को दूद में मिला लीजे और रात को जरूर पीजे दूद हल्का गरम रहे और शतावरी डालके दूद उबाल भी सकते हैं फढ़ता नहीं जिनको भी वाइट डिस्चार्ज की समस्या है शतावरी और दूसरी कि जब भी मेंसीज पीरियड आता है बहुत दर्द होता है तकलीफ होती है इचिंग बहुत होती है तरे-तरे की खुजलियां होती है शरीर में गुसा बहुत आता है चलचड़ाफन वगरा वगरा तो आपका जब भी मैंसीज पीरिएट होता है तो आपके शरीर में वायू बहुत बढ़ी हुई है पित भी थोड़ा बढ़ा हुआ रहता है इसका बहुत आसान उपाय में बता देता हूँ बागवट जी का है मेरा नहीं वो ये कहते हैं कि मैंसी इस पीरिएट में सब कुछ ठीक रहे समय से आए, समय से जाए, जादा रक्त ना निकले और कम भी ना हो, इस सब चीज ठीक रखे के लिए गरम गरम पानी में जो इतना गरम हो जैसे चाय होती है घी मिला के पिए गरम गरम पानी में, खूब गरम पानी में गाय का घी आपके घर है तो बहुत अच्छा नहीं तो कोई भी घी, भैसका भी चलेगा एक चमबच मिलाएं, आदा गिलास खूब गरम पानी खौलता हुआ घी मिला दे, थोड़ा पीने लाइक हो जा उतनी देर रखे फिर इसको चुस्किया ले ले कर पिए अगर आपका मासिक पांच दिन चलता है, चार दिन चलता है, तीन दिन दिन से मतलब नहीं, जितने दिन चलता उतने दिन, कितनी बार पी सकते हैं, दिन में दो या तीन बार पी सकते हैं, तो अगर आपने ये शुरू किया, तो सब कुछ आपका नॉर्मल हो जाएगा, सब कुछ, मैनोरेजिया है तो ठीक होगा, मैटोरेजिया है तो ठीक होगा, और सब सब ठीक हो जाएगा मैं ज़्यादा नहीं कहना चाहता आप सब समझदार हैं हर चीज आपकी दुरुस्त और तंदुरुस्त रहेगा डिस्चार्ज वाइट है तो शतावरी लेना है और पानी में घी मिलाके किसी भी दूसरी प्राबलम के लिए मैंसी पीरियड में ही इसको ध्यान से सुनें